जय हिंद दोस्तों, मैं आज आपके लिए नया टॉपिक लेके आया हूँ DI पे रेखा आरेख। रेखा आरेख का एक क्वेश्चन हर पेपर में आता है और UP Police constable और एसआई में तो ज़रूर ही आता है। तो हम लोग देखेंगे इसके कैसे क्वेश्चन आते हैं। चलिए चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं DI का टॉपिक रेखा आरेख या लाइन आरेख। इसके पहले एक बात और बता दें, मैंने एक वीडियो इसके पहले और आपको पढ़ा दी है, वो मैंने पढ़ा दी है इसकी गोल वाला, गोल वाले का मतलब पाई चार्ट जिसको बोलते हैं। पाई चार्ट से एक क्वेश्चन और ज़रूर आता है, वो भी पुलिस कांस्टेबल में आएगा, क्योंकि पुलिस कांस्टेबल में DI से तीन क्वेश्चन आते हैं, एक पाई चार्ट, एक रेखा आरेख और एक बार आरेख का। इसके बाद मैं आपको बार आरेख की भी वीडियो दे दूंगा। देखते हैं और चलते हैं हम लोग अपने पहले क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। कह क्या रहा है, कह रहा है एक महिला ने वजन कम करने के लिए छः महीने के एक प्रोग्राम में भाग लिया। प्रोग्राम शुरू हो करने से पहले उसका वजन कितना था, साठ केजी था। रेखा आरेख प्रत्येक महीने के अंत में केजी में उसके वजन को दिखाता है। कह रहा पहले, पहले माह में इसका कितना वजन दिखा रहा है, तिरानवे, दूसरे महीने दिखा रहा है सत्तासी, तीसरे महीने दिखा रहा है एट्टी नाइन, चौथे महीने दिखा रहा है सेवेंटी एट, पाँचवें महीने दिखा रहा है एट्टी टू और छठे महीने दिखा रहा है सेवेंटी फाइव। फिर कह रहा पिछले महीने की तुलना में कितने महीनों में उसका वजन कम होने की बजाय बढ़ गया है। तो कह रहा पिछले महीने की तुलना में कितने महीने ऐसे हैं जहां कम ना होने के बजाय क्या हो गया है, बढ़ गया है। तो देखते हैं, ये पहला महीने में कितना था, 93। इस महीने देखो क्या होना चाहिए था, यहाँ पे देखो क्या हुआ है, इस बढ़ा क्या हुआ है, कम हुआ है। लेकिन ये पूछ क्या रहा है, पिछले महीने, जो पिछले महीने की तुलना में कितने महीनों में उसका वजन कम होने के बजाय, मतलब कम होने के बजाय क्या हुआ, बढ़ गया, कितने बढ़ा है। तो बेटा इसमें तो कम हुआ है। अगले में देखें, यहाँ देखो 89, ये अपने पिछले वाले महीने से क्या हो गया, देखो बढ़ गया, तो एक तो ये हो गया, यहाँ पे फिर देखो कम हो गया, और इस वाले में देखिए ये पिछले महीने में अठहत्तर थे, इस महीने में फिर ये एक बढ़ गया, तो दो ये हो गए। तो दो महीने ऐसे हैं जहाँ अपने पिछले महीने से बढ़ गया है, वो कौन कौन है, एक 89 क्योंकि ये सत्तासी से बढ़ गया है, बढ़ के 89 हुआ है, और एक बयासी है जो अपने पिछले महीने 78 से बढ़कर 82 हुआ है। तो इसका ऑप्शन जो सही है वो क्या ऑप्शन सही होगा, सी पार्ट इसका आंसर सही होगा। चलिए चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, जरा इसको भी ध्यान से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे कह रहा है रेखा आरेख पिछले छः वर्षों के पासपोर्ट ऑफिस द्वारा किए जारी किए गए पासपोर्टों की संख्या को दिखाता है।
फिर नीचे क्या बोला, कितने वर्षों में जारी किए गए पासपोर्टों की संख्या अपनी अग्रगामी वर्षों में जारी किए गए पासपोर्टों की तुलना में अधिक है। मतलब वो भी पीछे वाले महीने से कितने ऐसे हैं जो अधिक हो गए हैं। तो देखिए यहाँ पे कितने थे, 550, 550 से यहाँ पे अधिक हो गया है, बिल्कुल सही है, 650 हुआ है। बट इसमें फिर यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ तो कम हो गया है। फिर अगले वाले में देखें यहाँ पे फिर बढ़ गया है, एक तो ये हो गया, और देखिए यहाँ पे फिर एक ये बढ़ गया तो एक ये हो गया। तो आप कह सकते हो 3 महीने ऐसे हैं जिसमें बढ़ा है, बाकी तो फिर ये क्या हो गया है, कम हो गया है। तो अपने पिछले वाले से ये साढ़े छः सौ है जो बढ़ के साढ़े पाँच सौ से साढ़े छः सौ हुआ है, ये साढ़े तीन सौ, दो सौ से साढ़े तीन सौ हुआ है, और सात सौ जो दिया है साढ़े तीन सौ से सात सौ हुआ है। तो इसका आंसर डी पार्ट, इसका आंसर बिल्कुल सही है। दूसरे का आंसर डी होगा, जिसमें आपको बता रहा है कितने महीने हैं, 3 महीने ऐसे हैं। ठीक है, चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर देखिए तीसरा ये आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या पूछ रहा है, जरा इसको पढ़ के देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है, दिया गया आरेख सो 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 के पहले छः दिनों में थिएटर काउंटर पर बेची गई टिकटों की संख्या का रिकॉर्ड दिखाता है। कह रहा, फिर देखो यहाँ लिखा है बेची गई टिकट, ये जो 500, 1000, 1500 में दिखाया गया है, और इधर दिनों की संख्या दिखाई गई। पहले दिन में कितना बेचा जा गई है, 1000, दूसरे दिन बेची गई है 1500, तीसरे दिन बेची गई है 2500, चौथे दिन बेची गई है 2000, पाँचवें दिन बेची गई है 3000 और छठे दिन बेची गई है कितनी, 2500। सवाल क्या कह रहा, कितने दिन बेची गई टिकटों की संख्या पिछले दिन और पहले वाले दिनों से क्या है, बेची गई टिकटों से कम थी। तो जरा यहाँ देखते हैं, यहाँ 1500 देखिए ये पहले वाले दिन से क्या है, ज़्यादा है, ठीक है, 1000 से बढ़ के 1500 हुई है। ये भी देखिए अपने पहले वाले से क्या है, ज़्यादा है। बट ये देखिए 2000 ये कम हो गई है पहले वाले से, अपने पहले वाले से ये क्या हो गई है, 2000 कम है। ये अपने पहले वाले से क्या है, ज़्यादा है, और ये 2500 भी अपने पहले वाले से क्या है, कम है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा आएगा वो क्या है, एक तो ये 2000 जो अपने 2500 से कम हुआ है, और ये 2500 जो अपने 3000 से कम हुआ है, दो आंसर आएगा। तब सी पार्ट इसका आंसर सही है। दो दिन, किस दिन, दो दिन ऐसा है जो अपने पिछले दिनों से टिकटों की संख्या क्या हो रही है, कम हो रही है। बात समझ में आ रही होगी। चलते हैं हम लोग अपने अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। टाइम को बिना बर्बाद किए, क्योंकि टाइम हम लोग के पास ज़्यादा है नहीं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में क्या कह रहा है, चार में कह रहा है एक छात्र प्रवेश परीक्षा की तैयारी करने के लिए छः टेस्ट सीरीज के लिए, के लिए अपना नाम देता है।
वह एक आरेख के रूप में अपनी प्रगति प्लॉट करा करता है। आ, रेखा आरेख इन छह टेस्ट में प्राप्त किए गए अंकों को दिखाता है। कह रहा पहले टेस्ट में पैंतीस लाया है, दूसरे टेस्ट में ये कितना लाया है बीस, तीसरे टेस्ट में लाया है पैंतालीस, चौथे टेस्ट में अड़तालीस, पाँचवें टेस्ट में कितना है पैंतीस और छठे टेस्ट में क्या लाया है पच्चीस लाया है। कुछ लोग के दिमाग में ये चल रहा होगा कि ये बगल में ये डाटा कै को दिया गया है। ये डाटा आपको पता है, ये डाटा कोई अलग नहीं है, यही चीज़ है। मान लीजिए यहाँ पे अभी ये जो डॉट बना है, यहाँ पे ये बीस ना लिखा होता तो हम लाइन खींचते और ऐसे सामने देखते, सामने क्या आता, ये बीस आता। उसने बस वहाँ पे लिख के दिखा दिया है कि जिसे आपको देखने की सुविधा जो है उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ी, ठीक है। लेकिन अगर लिख के नहीं आएगा तो आपको उसके सामने लाइन खींच के देखना पड़ेगा। बात समझ में आई ही होगी। फिर चलते हैं आगे। देखिए लल्ला, यह आगे क्या होने वाला है, आगे देखते हैं ज़रा इसमें क्या पूछा गया है। अब आपसे आगे देखें, कह रहा है हॉल ऑफ फेम में उनका नाम कितने परीक्षाओं में सूचीबद्ध किया गया था। और कोष्टक में क्या कह रहा है, कोष्टक में वो भी पढ़ लें। कह रहा कोष्टक में कह रहा है उन छात्रों को हॉल ऑफ फेम की सूचीबद्ध होने का सम्मान मिल, मिला है जिन्होंने 40 से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। तो जरा देखते हैं कितनों ने, कितने 40 से अधिक अंक कितने ने प्राप्त किए हैं, मतलब वो कितने टेस्ट में प्राप्त किए हैं। तो 40 से अधिक एक यहाँ प्राप्त किया है और एक यहाँ, एक यहाँ पे 45 और यहाँ पे 48। तो आपको 40 से अधिक कहाँ है, दो जगह हैं, इसलिए इसका आंसर क्या सही है, ए पार्ट इसका आंसर जो है बिल्कुल सही है। बात समझ में आपको आ रही होगी। चलिए लल्ला चलते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन ये आपके सामने आ गया। अगला क्वेश्चन ये आपके सामने आ गया। निम्नलिखित लाइन ग्राफ 2007 और 2012 का अवधि के दौरान एक कार निर्माण कंपनी द्वारा अर्जित वार्षिक लाभ प्रतिशत को दर्शाया गया है। क्या निम्नलिखित में से किस वर्ष में वार्षिक लाभ प्रतिशत ग्राफ के दिए गए सभी वर्षों के वार्षिक लाभ के प्रतिशत के औसत, क्या बोला, औसत के पास है, सभी वर्षों के औसत के पास है। तो औसत क्या होगा, आपको पता है औसत का फार्मूला बेटा होता है औसत बराबर क्या होता है, औसत बराबर होता है योग बटे संख्या, मतलब कुल योग बटे कुल संख्या। तो कह रहा है वो सभी के औसत के, तो सभी को जोड़ दिया जाए। तो देखिए पहले चालीस है, फिर पचपन है, फिर पैंतालीस, फिर पैंसठ, फिर सत्तर और फिर क्या है साठ।
तो पीछे पीछे वाला अंक पहले जोड़ें, तो पीछे पीछे वाला अंक जोड़ेंगे तो यहाँ पीछे क्या है? जीरो, जीरो में पाँच जोड़ेंगे पाँच, पाँच पाँच दस, दस पाँच पंद्रह, तो पंद्रह का क्या आ गया पाँच, एक हासिल। अब आगे आगे जोड़ लेते हैं, चार और पाँच नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और छः उन्नीस, उन्नीस और सात छब्बीस, छब्बीस और छः छब्बीस, छः कितने हो गए बाईस और एक हासिल थी कितने हो गए तेईस, कितने हो गए तेईस, दो सौ पैंतीस। अब टोटल साल कितने हो गए एक दो तीन चार पाँच छः, तो दो सौ पैंतीस बटे क्या कर दिया जाए छः कर दिया जाए। ठीक है, जोड़ मेरे ख्याल से यहाँ पर एक बार दोबारा चेक कर लिया जाए, ज़रा कोई जोड़ने में गलती गलती तो नहीं हुई है। फिर एक बार दोबारा देख लेते हैं क्या कह रहा है। देखो पाँच पाँच दस, पाँच कितना पंद्रह, ठीक है, और एक हासिल हो गया। फिर इधर चार पाँच चार नौ और एक हासिल वाला दस, दस चार चौदह, चौदह छः बीस, बीस सात सत्ताईस, सत्ताईस और छः तैंतीस, कितना तैंतीस, ठीक है ना, यही तो आया था। बटे कितना कर दें, बटे कर देते हैं हम लोग, कितना हो जाएगा तीन तीन छः, छः का भाग देंगे छः पंचे तीस, तीन हासिल, छः पंचे तीस, तीन हासिल हो गया पैंतीस, छः छंग छत्तीस, ज़्यादा हो रहा तो छः पंचे फिर तीस, ठीक है ना, क्या होगा छः का छः पंचे तीस, तीन हासिल हो गया, कितना बचा यहाँ तीस, तीन बच तीन बचा हो गया पैंतीस, तो छः छः छत्तीस हो ज़्यादा, छः पंचे तीस, फिर बच गया पाँच, पाँच बच गया तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा पचास, तो क्या होगा आठ बार जाएगा तो फिफ्टी फाइव पॉइंट एट। तो ये ऑप्शन में कहाँ पे है, इसके पास देखना पड़ेगा, ये किसके पास है, तो ये पास है किसके, फिफ्टी एट के, किसके पास है फिफ्टी एट के पास है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा था निकटतम, किसके निकटतम है, तो फिफ्टी एट किसके निकटतम है, दो हज़ार आठ के। तो आंसर कौन सा सही आएगा हमारा, ए पार्ट इसका आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा। आपको ये बात मेरी समझ में आ रही होगी। जिसको अगर ऐसे जोड़ने में दिक्कत हो रही है तो बेटा वो ऐसे लिख के जोड़ लेगा, लेकिन गलती नहीं करेगा, ठीक है। इसको ऐसे लिख लिया जाएगा और आप फिर यहाँ पे जोड़ लेंगे, लेकिन पेपर में गलती नहीं करेंगे। पाँच दस पंद्रह, पंद्रह की पाँच एक हासिल, पाँच चार नौ एक दस, चार चौदह छः बीस, बीस और सात कितने होंगे सत्ताईस, सत्ताईस और छः कितने हो जाएंगे तैंतीस। बात समझ आ रही है। और औसत बराबर होता है योग बटे संख्या, संख्या कितने साल हो गए, एक साल, दो साल, तीन चार पाँच छः, छः का भाग दे देंगे तो आएगा फिफ्टी फाइव पॉइंट एट। ये लगभग किसके बराबर है, तो पचपन के बराबर है लगभग, इसके पास है, इसके पास है, और ये किस कौन सा साल था दो हज़ार आठ। तो इसका आंसर क्या सही हो गया, ए पार्ट। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः बेटा ये सामने है।
क्वेश्चन नंबर छः में क्या कह रहा है जरा इसको देखते हैं। यहाँ पे दो लाइनें दिखाई गई हैं। कह रहा निम्नलिखित ग्राफ एक विशिष्ट वर्ष के दौरान पांच कॉलेजों के पंजीकृत छात्र की संख्या और उत्तीर्ण छात्रों की संख्या को दिखाता है। पंजीकृत जो हल्की लाइन है, देखो ये पंजीकृत की है, जो हल्की हल्की लाइन है, और ये जो गाढ़ी लाइन है वो क्या है, उत्तीर्ण लोगों की है। फिर क्या कह रहा, college A, college B, C, D, E कॉलेजों की बात हो रही है। कह रहा सभी कॉलेज में कुल मिलाकर पंजीकृत, मतलब कुल कितने पंजीकृत लोग हुए, तो कुल जोड़ लिए जाएं, इन सबको ये जोड़ दो। जब ये सबको जोड़ोगे, जोड़ने का वही तरीका, पीछे पीछे के अंक जोड़ो, पाँच दो सात, ठीक है, सात और आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह और पाँच, पंद्रह पाँच बीस की जीरो दो हासिल, चार चार और पाँच नौ, नौ चार तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह पाँच बाईस और दो हासिल आई थी, बाईस दो चौबीस, ये हो गया दो सौ चालीस। अब क्या करा, उत्तीर्ण छात्रों, उत्तीर्ण छात्र कितने हैं, उत्तीर्ण छात्र निकालो, उनका अनुपात, अनुपात का मतलब होता है बटे। अब उत्तीर्ण कितने हैं ये जोड़ लो, ये नीचे वाले जोड़ दिए जाएं, ये जो लिखे हुए हैं ये सबको जोड़ेंगे, ये उत्तीर्ण है। तो चलिए जोड़िए, आठ आठ दो दस, दस दो बारह, बारह और आठ बीस की जीरो दो हासिल, तीन तीन चार सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह चार अठारह और दो हासिल, अठारह दो बीस, ये काट दिया जाएगा। अब किस पाड़े से कटेगा, पाँच के पाड़े से या चार के पाड़े से कट जाएगा, तो चार के पाड़े से भी कट रहा है, चार छंग चौबीस और चार पंचे बीस, तो क्या आया छः बटे पाँच, तो रेशियो आ गया सिक्स रेशियो फाइव। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा, आंसर हमारा हो गया डी पार्ट, इसका आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। तो अभी तक लाइन आरेख या जो पढ़ रहे थे उसमें एक लाइन दिखाई जा रही थी ग्राफ पे, अब दो लाइनें दिखा रहा है, ठीक है। तो डरना नहीं, जैसे बोला है वैसे सवाल लगा दिया गया है। उसने कहा था पंजीकृत वालों को जोड़ लो, फिर कह रहा उत्तीर्ण वालों को जोड़ लो, दोनों को अनुपात निकाल लो। समझ में आ गया होगा। चलते हैं अपने next question. Next question number हमारा ये क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है दिए गए आरेख में पहले तीन वर्षों में और अगले तीन वर्षों में बेची गई कारों की कुल संख्या के बीच अंतर। तो पहले तीन, तो पहले तीन कौन हो गए, तेरह चौदह पंद्रह, ये पहले तीन हो गए। इनके तीनों में देखो पहले कितने, तेरह में ये दिया है। अब यहाँ देखो, यहाँ ऊपर कुछ नहीं लिखा, तो उसके सामने लाइन में देखो क्या आ रहा है, डेढ़ सौ, पहले में डेढ़ सौ हो गया। फिर देखो ये दिया है, इसके सामने ये लाइन में कितना आ रहा है, इसके सामने लाइन में आ रहा है सौ। और ये जो यहाँ तीसरा दिया, इसके सामने ये लाइन जा रही है, इसके सामने ये लाइन कितनी आ रही है, ढाई सौ। तो अब इनको जोड़ लो, पाँच पाँच दस एक हासिल, दो तीन चार और एक पाँच, तो ये कितना आ गया, पाँच सौ हो गया। अब कह रहा अंतिम तीन, अंतिम तीन को फिर देखो ये यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये वाला ये आ जाएगा सौ, और ये वाला कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो सौ। जब इसको निकालोगे बेटा तो ये भी वही लाइन है, तो यहीं पे आएगा, ये स्ट्रेट लाइन पे, तो ये भी आएगा तीन सौ। और ये अलग भी बेटा कितना था जो इसके पहले बोला है वो दो सौ नहीं, ये भी कितना है, ये भी है तीन सौ। तो तीन सौ, तीन सौ, छः सौ, और ये सौ कितना हो गया, सात सौ। तो ये कितना आ गया, सात सौ आ गया।
अब आपसे पूछा गया अंतर, तो इसका अंतर निकाल लेते हैं, तो अंतर कितना हो गया 200, तो हमारा आंसर कौन सा हो गया, बी पार्ट इसका सही आंसर हो गया। क्या कह रहा था, स्टार्टिंग के तीन, तो स्टार्टिंग के तीन को जोड़ा 500 आया, कह रहा ना तीन वर्ष पहले तीन वर्ष इसका 500 आया, और अगले तीन वर्ष का कितना आया 700 आया। बेची गई कारों का अंतर, तो अंतर कितना आ गया 200 आ गया। ठीक है, आपको सवाल समझ में आ रहा होगा। वीडियो शेयर करते रहिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन नंबर आठ जो आपके सामने है, और लाइन बार का ये आखिरी क्वेश्चन। इसके बाद लाइन बार आपको समझ में आ जाएगी और आपका पेपर में क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। क्या कह रहा है, कह रहा है आलेख के निरीक्षण कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आलेख चार अलग अलग कंपनियों में पुरुषों और महिलाओं परिश्रमिकों की संख्या को दर्शाता है। श्रमिकों की संख्या को दिखा रहा है ये, तो ये दिखा रहा है, देखो ए ये महिला है, ये कर्मचारी है, ये जो ये जो मोटी लाइन जा रही है जिसमें ये मोटे मोटे ऊपर वाली क्या है महिला की है, और नीचे वाली नहीं, कर्मचारी तो दोनों है, एक ये महिला चल रही है और एक क्या चल रहा है पुरुष चल रहा है। तो जो उल मोटी लाइन है ये पुरुष की है और जो पतली वाली है वो किसकी है, महिलाओं की है। ठीक है ना। तो इसमें क्या पूछा गया है, पुरुष और महिला कर्मचारियों की संख्या में सबसे अधिक अंतर किस कंपनी में है। तो कंपनी ए में देखते हैं, यहाँ पे देखो ये वाला है जो आपको महिलाओं का क्या आ रहा है डेढ़ सौ, और ये कितना आ रहा है ढाई सौ। तो डेढ़ सौ और ढाई सौ का अंतर यहाँ पे कितना आ गया बेटा, यहाँ आया सौ का अंतर। इसके बाद यहाँ देखो ये वाला, ये वाला जब देखोगे, हाँ ये वाला जब देखोगे तो ये होगा डेढ़ सौ, और ये क्या हो जाएगा, और यहाँ पे ये कितना हो गया, ये सीधे लाइन देखा ये हो गया ढाई सौ। तो यहाँ भी देखो अंतर कितना आया, यहाँ भी अंतर सौ का आया। इसी तरह इस पर चेक करेंगे तो ये वाला कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ, और ये वाला हो जाएगा कितना डेढ़ सौ। तो यहाँ अंतर कितना आया, यहाँ पचास का आया। और इसी तरह अगला जब चेक करोगे तो अगला ये वाला जब देखोगे, यहाँ पे देखो ये कितना जाएगा, ये जाएगा आपका साढ़े तीन सौ, और ये वाला मिल रहा है आपको कितना सौ। तो यहाँ पे अंतर कितना आया, यहाँ पे अंतर आया ढाई सौ। तो सबसे ज़्यादा अंतर किस पे आया, डी पे आया। तो डी कंपनी मतलब ए पार्ट इसका आंसर होगा। और अगर जल्दी देखना चाहोगे तो इतने से और जल्दी हल करें तो देखो इसको देख के ही पता चल रहा है दोनों का जब अंतर निकालना है तो दोनों लाइनों के बीच में गैपिंग कहाँ पे ज़्यादा है। यहाँ देखो इतनी गैपिंग है, यहाँ देखो इतनी गैपिंग है, यहाँ देखो इतनी गैपिंग, सबसे ज़्यादा गैपिंग यहाँ पर है। जब यहाँ पे गैपिंग ज़्यादा आ रही तो अंतर भी यहीं पे ज़्यादा आएगा, क्योंकि ये कम होगा सबसे और ये सबसे ज़्यादा होगा, तो अंतर भी यहीं पे सबसे ज़्यादा आएगा। सीधे आंसर बोल सकते हो डी पार्ट इसका आंसर क्या है, करेक्ट है, मतलब ए पार्ट इसका आंसर सही होगा, डी कंपनी जो है वो करेक्ट है। कर्मचारी जो है डी कंपनी में जो है इनका अंतर क्या है, सबसे ज़्यादा आ रहा है। तो हमारा आंसर कौन सा सही हो गया बेटा, ए पार्ट आंसर सही हो गया, जिसमें लिख के दिया गया है डी। समझ आया, किस कंपनी में, डी कंपनी में अंतर क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपको, तब तक के लिए जय हिंद।